अब आज भी हमने यही काम करना है सेम के अब हमने इंट्रेक्टिव ग्रेट पड़ना है जिस तरह वहाँ पे और इकल फॉर्म में आप देखते हैं के टेबूलर फॉर्म होता है इसी तरीके का यहां पर एक फॉर्म होता है इंट्र एकटिव ग्रेट जिसको हम बोलते हैं कि इंट्रेक्टिव ग्रेट किस तरीके का होता है ये कृटिट करके से लगाेक मैं इसको पड़ा है इम राइए बिल्कुल ऐसे ही है यहां पर सबमें बिल्कुल ऐसे ही होगा कि अलग पेज जिस तरह वहां पर एक अलग पेज बनता है समय ले वहां का फॉर्म है या का पेज बिल्कुल ऐसा ही है कॉल हो जाती है जी बिल्कुल अब ये कह रहा है एडिटिंग इनेबल हमने का बिल्कुल नेक्स पे आते हैं अब ये पुछेगा प्रैमरी की का आप्शन तो यहां पे प्रैमरी अच्छा प्यास के डियावलपर मैंने करा तशा है आपके पास क्या है प्राइब तो यहां रहा है इए ये लिएड़ा के इने टाही है विल्कुल थे टुछ टूर मैंने को शे प्लाइब रहा है विल्कुल एंग। तो ये छागा कर दो कर दो कर दो जी जी बहुत कम कर दिया है फीशनों ने बहुत कम कर दी है सही कह रहे है जी रिनेक्ट हो जाना चाहिए इन्वैलिड यूजर और पासफर्ट किया रहे है चाहिए चाहिए पिपिटल में रखा हुए इन्वैलिड पासफर्ट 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 चाहिए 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 युजर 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 झाल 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 रचन का है को हम देखें यह इंपलाइडी इंपला्राइमरी की कंपलाम में बहुत सारे अवी इंपलाइडी और यहां पे है परेम्री की लगिव एंपलाय डी भी लिए लगी की फाहस है परेम्री की सिस्ट्म जबना सकते हैं मैं कभी देया है कि अढ़नी करेंगा यहां॥ बर हाफ हैं दो спрос canada की आदे सकते हैं उसमें कभी भी यूजर ना डुप्लिकेट नहीं डाल सकता, वो अला होई नहीं करेगा, लेकिन हम फिर भी इसको आटोमेटिक ही रखते हैं, प्रैमरी की का बैसिकली मकसद फाइदा यह होता है हमें, कि डेटा बेस में वो यूनिक नमबर लेकर आएका लाजमी, डुप्लिक मकसद हो, तो यहां पे परैमरी की हमने इसकी बना ली, कि रिएट पेज कर देते हैं, जी बिल्गुल ऐसा है, फॉर्म पे फॉर्म पे वही परैमरी की कॉल होती है, और कुछी ही होता है, यानि फॉर्म पे आप अपनी अलट से परैमरी की नहीं बना सकते हैं, अब देखें, मैंने अभी आटोमेटिक सब को अभी विजट की दुरू फॉर्म बनाया, इसने इंपला आइडी को ना ऑटोमेटिक डिसेबर लगता हूँ है, यह अभी मैं फॉर्म रंद करता हूँ, यह लेकिन डेटा नजर आगिया है, यहां पे इंपलाय आइडी कही नजर नहीं आ रही है, यह बिल्कुल यह परैमरी की को आटोमेटिक डिसेबर लेकिन नॉर्मल यह मैं ऐसा तो नहीं हमें शुक्रवाना पड़ता है, ताकि जो भी इसन परसन है, वो किसी को अगर इंप पना चाहिए कि इस बंदी की क्या एडी है, बड़े वो सिस्टम जन्रेटिड होगा, लेकिन नजर तो आना चाहिए न, जी इंपलाय नंबर, जी इंपलाय नंबर यही, जी, ऐसा ही है, अच्छा यहां पर हम लोग देखें, यह अब बुई नहीं है, हर जाग का समने अलग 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 सिस्टम है, अब क्याना में मैंने केज़ा का काम कर आए, एक दुने का सिस्टम मैंने थर्ट पार्टी की तुरों हैंटिल भी कर आए, तो वहां बहुत आए, तो वहां पर एते हों बॉंच सिस्टम में अलग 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 यहां पर भी इसला में मैं इसको कर देता हूं है, memang अब मैं इसको करेंद आए पर तक्स आएटम और दिया मैंने इसको आप जैसी text field कर रहा है मैंने इसको save कर देता हूं नहीं text field में number यह इसको input तो करने देगा ABC देखें ऐसे यहां पर मैं number field भी ले सकता हूं कि यहां पर में नंबर फील्ड भी ले सकता हूं दोना उप्चन है उससे के मतला नहीं है अगर यूजर गलती से एवी सी इंसेट कर भी देगा तो डेटाबेस में नहीं जाने देगा कि यह आगिया इंप्राइडी लेकिन अभी इसकी हैडिंग नहीं आ रही देखें कि अच्छा एक चीज सरीम भाई मेरे खाल मैं शायद आपको थोड़ा वो इसकी नॉलिज हो यह नहीं हो दो मैं बता भी देता हूं जो भी डेटाबेस में नंबर टाइप के कॉलम होते हैं उनकी हैडिंग जो आटमेटिक राइट साइड पर आती है और जो वर्चार यानिकि जो स्ट्रिंग टाइप के कॉलम होते हैं उनकी लेफ साइड पर होती है आटमेटिक यह खुद ही काम करते हैं अब देखें इंप्ला आइडी को मैंने भी सिर्फ राइडिंग दी यह लेकिन यह नहीं बता है मैंने कर राइट पर राइट पर रखो है लेफ पे इस तने ऑटमेटिक राइट पर लेके गए ऑगें और देखें फिस निम को जाएगा, वो option भी है, मैं तो by default आपको behavior बता हूँ दिसे कि first time पर आये नहीं, यह रहा, इसका behavior, alignment, left हुई भी है, आप इसको center कर दें, अधिन सलिम भई, अच्छा, अब इसमें और हमारे पार बहुत सारे option क्या-क्या हो सकते हैं, क्या-क्या हो सकते हैं, आप इसमें, हमारे पार डेखें, add row का option भी है, हमें कोई data change करना हूँ, मिसाल के तोर पेपी मुझे यह वाली रो जो वन हंडेड़ इड़ी है इसका जो है वो नेम किंग है तो इसका मुझे नेम चेंज करना है चेंज रिकॉर्ड सेफ रिकॉर्ड सेफ हो गये डेटावेस में भी देख लेते हैं बिल्कर ऐसे यह अब यह अब यह अब यह अब यह अब यह अब यह मैंने इंशेट कर दिया और शरी अबडेट कर हम यह अब हम एक रहां इंशेट कर देते हैं कर दो कर दो नब दो कि डोड़ा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जुक हम करो चदिक वसे कि मैं अब हम इसको करते हैं डिलीट जी बिल्कुल ऐसे ही सब्सक्राइब यह रिकॉर्ड हट भी गया और हमने तीन ऑपरेशन परफार्म कर दिये हैं अच्छा इसमें और भी बहुत सरे ऑप्शन दिये हैं मैं आपको दिखा देता हूं जिससे कि एडिट है स्वरी एक्शन है इसमें वही बिन आपको बताया था कि हम इसमें रिपोर्ड भी निकाल सकते हैं रिपोर्ड सेव भी कर सकते हैं इसमें कोई स्पेसिफिक कॉलम नहीं चाहिए कोई हटाना है तो हम बोस सब इसमें काम कर सकते हैं आपर डाउनलोड करना है इसी शीट के अंदर बिल्कुल यह डाउनलोड का उप्शन आगिया हमने कोई रिकॉर्ड सेर्च करना है मैं चाहता हूं कि डेपार्टमेंट एक्जेकेटिटिफ के बंदे आ जाएं है ठीक है सलीम भाई यह किसके है यह जर्नल ही सर्च है यहां पर किसी भी कॉलम में वेर्यू सर्च करेंगा और देगा आप जैसे मैं इसको हटा के गो करूंगा यह फिल्टर मुझे यहां से हटाना पड़ागा तो अभी आवराल रेकॉर्ड लेकर आगे है यह क्लियर सलीम भाई वो रेकॉर्ड है जिसके है लिक है चौविजर झाल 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 हुआ है में डि पार्टम नि करें रडीम भी चलिया रहे जी, टेक्स कोलम पे चल दा, नमबर कोलम पे नहीं चल दा नहीं, यह नहीं चल दा, इसके लिए एक और काम है, वह मैं करता हूँ है, अगर अलग से अपने फिल्टर लगाने होना, वह मैं उसका बताता हूँ, सभी मैं एक मिड़ में आ रहा हूँ है, जी, चोटी बाई की तबिया संगी तो बगदावाई दे लगाने चलेंगा, जी, अब कुछ बहता है, असल में वह थोड़ा सा नॉर्मल है, तो इस फ़रे से थोड़ा सा लिस्टर में होती है, अच्छा, तो ये, अब हमें अगर सेली पर सार्ट करना है, तो, मैं इसमें एक उप्शन जूमता हूँ, ये, ये, जएलिम् में करना हूँ, ुस्वाइब जाकर हमने सट्सकों आगया और इसने वैसमें दुबार अकर करकोशतुमा है कि यह कॉलम पे किलिक करा मैंने आप यह यह ऑप्षिना गया देखें फिल्टर का इस पर मैंने किलिक करा और जो भी जिस सेली का भी सर्च करना है तो करके इंटर जी जी बिल्ग यह औरिकल एपक्ष में बहुत अच्छे उप्चन है कि किसी भी कॉलम पर इजी सर्च हो सकता है इसमें और पूरे टेक्स भी सर्च हो सकता है और और एकल फॉर्म पर क्या है कि वहां पर काफी मुश्किलाद होती है इस तरही से सर्चिंग का उप्षन नहीं ह कर दो कि अच्छा कर आप व यह तो सलम बढ़ भी हमने बना लिया कि आमें विजेट के तो फॉर्म या अब हम यही फ्वर्म बनाते हैं मैन वली यहीं के इसमें हमें सारा काम कर दोड़ी में दोड़ी अब पर तो अप्राइट काम कि वा अंध्यक में सीफ के बटन पे विच लगा है व इस çocuğa था ये निए कि एंसर्ट के बटन पर और ड्रौ अप्डेट रौड़ या फिरकराब ये नमें लिपार ये तो इससद अब ये निए यानि के राइट हटा भी सकते हैं कि मिसाल के तौर पर मैं चाहता हूँ कि रिकॉर्ड डिलीट ना हूँ तो मेरे पास यहाँ पर आप्शन है यहाँ पर बिल्कुल यह रहा यह रहा एड अपडेट डिलीट मैं अपडेट से चेक हटा देता हूँ यहाँ अब देखें आप अब देखें अब डिलीट का उप्शन जाना वह गाइब हो गाइब होगा डिसपेर होगा इसी तरह मैं अब डेड भी अटा देता हूँ अब देखें आप अपडेड भी नहीं हो रहा है किसी फिल्ड पर भी कोई अपडेशन नहीं हो दी अच्छ बिल्कुल ऐसे ही है और इसी तरह की से मैं यहाँ पर एड भी अगर हटा दूंगा और फिर यह जो एड़िट का उप्शन इसको बंद कर दें अब देखें सारे बटन बटन ही गाइब हो गए सारे अरी डाउनली हो गया बिल्कुल यह किलिए रसलिम बई अब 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 जारे अब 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 आधा अब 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 इसमें एक और आप्चन है यह पर इस चेक बॉक्स का देकी है में मल्टी रख सेलेक्ट हो गई बिल्ग ओई मल्टी रख साथ सेलेक्ट हो गई अभी जैसे करे मिसाल के तॉर पर मैंने 2 रख सेलेक्ट कर गई और इन तीनों को मैं चाँ यह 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 आल सेलेक्शन का आप्शन भी आ रहे है और आप एक एक करके भी रख को सेलेक कर सकते हैं। जैसे सिलेक्टर होती यारी हों बिलू बिलू होता है यारा हम अच्छा, आप जिसमें एक और काम ये भी कर सकते हैं, कि इसमें को यह यह रख, यह आपिशन हैं, यह इसे के अंदर Oracle Apex का by default Apex Raw Selector होता है यह यह define करता है कि enable करना है multi selection एक साथ या पर single तो इसमें अभी देखें enable multi select on हुआ हुआ है आप इसको बंद कर दे बिल्कुल है सजी यह जी यह बिल्कुल है जी यह यह रिडियो बढ़ाना है अब यह हाइट कंट्रोल कर दिया हमने यह क्या काम करता है देख देना है कंट्रोल हाइट कर देगा यह वह बिल्कुल है सही है जी कि अच्छा इसी में मैं एक और काम भी कर सकता हूं मैं पहले आपको इसी में इत्तो काम और बताता हूं अब जैसे के यूजर की रिकॉर्मेंट आ गई के वह अलग से जहना वह पैरमिटर देके सर्च करना चाहता है अच्छा अच्छा अहां धॉजर की चाहता हुं जैसे के इसे इतर उपर आज़ें पेरमिटर जाहा है यहाब करना ब्लाएंजर देपाट्म का और उसके लिए दिपार्ट सेलेक और उसी के लियास से लिचेelu हों करें जैना वह रिकॉर्ड आजए को उसके लिए इदा देते हैं इसको डेपार्टमेंट परामिटर नाम देते हैं सेलेक्ट लिस्क कर लेते हैं अब ये पूछ रहे के सेलेक्ट करनी है मैंने का शेर्ट कंपोनेंट में जाओ और डेपार्टमेंट की लिस्क सेलेक्ट कर लो नल वैल्यों नहीं आनी चाहिए उसमें और एक्स्ट्रा नल वैल्यों भी नहीं होनी चाहिए यह देखें यह उपर एक कॉलम आ गया डेपार्टमेंट पैरमिटर के नाम से इसमें डेपार्टमेंट की लिस्टा आ रही है ठीक है सलीम भाई अब जैसे ही में सेलेक्ट करेंगे वैसी इसी के लिए आज से नीचे फिल्टर होके डेटा आ जाएगा तो हम क्या करेंगे अब यह पैरामिटर पास कर देते हैं हम कि इधर डेपार्टमेंट अंडरस्कोर आइडी एक्वल जी वह आ जाएगा है कि यहां पर करना जरूरी देगें पेज आइटम सब्मिट ना आप ने पर पर लिख भी दिया लेकिन अगर आप यहां पर पेज आइटम टू सब्मिट नहीं लिखेंगे तो वह नहीं चलेगा बिल्कुल ऐसे ही जी बिल्कुल अब आकर यहां पर हमने काम करना है एक यहां पर डैनेमिक एक्शन मनाना है और उस डैनेमिक एक्शन पर करना क्या है सब्मेट पेज अब भी जब रिकॉर्ड पेज रिफ्रेश होगा तो कोई रिकॉर्ड भी नहीं आ रहे होंगा अटिक्छ ठीक है सलिम भई हुआ है है आए है साही चली घया देग्या मैंब मैंने अटमी सिलेक्ट करा एडमी सेशन में एक ही बंदा है रिकॉर्ड आ गया संस अध्यां सेलेक्त करा है mimet के उल्कुल आगए और executive select करता हूँ हुआ शडीं दैंदिस के वंदे उयर कि मैं आपको मैं अब को भी दो परेमिटर और बता हूंगा जिये एक होता हुआं डेट का बता हुआ है दे ट्रेन्ट का और के ब नात हो एक स specially का एको जो और बता हुआ इसको हम थोड़ा चोटा कर लेते हैं परामिटर को वैलियो बहुत बढ़ी है इसको लेंथ यह कहां ते चोटा होगा जनाब यहां से हूं से ऐसको वैलियों है इसको लेते हैं हो यह कहां उनाब। झाल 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 कि अर कि एक और चाहिए कि यह नहीं आपर डिपार्टमेंट बिलेंग छोड़ा कि अब यहां पर लिखावार रहा है सब्सक्राइब टोटल एक सुसाथ रिकॉर्ड जी जी आप देके असल में एक ही पेज आ रहा है पेज अलग नहीं है एक ही पेज है अब आप चाहते हैं कि इन पेजिनेशन हो जाए यह में नीचे तक लेकर आता रहूंगा से लो उता रहेगा तो आप यहां पेग ऑप्ष्यन है यह रहा जी जी यह अब मैंने इसको पेज़ पे कर दिया देगी अब देखें सेलिम भाई के बता रहे है कि टोटल रिकार्ड तो 113 है ठीक है सेलिम भाई लेकिन 13 पे जा रहे है जी सेलिम भाई जी यह एक मैंडम देख लेते हैं यह जी जी बिल्कुल यहां पर भी आप्शन है यहां पर भी आप्शन है यहां पर भी सेलिम भाई एक मैं आ रहा है पर भी सेलिम भाई रहा है झाल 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 मैंने वहाँ पे एक पेच पे 25 रिकॉर्ट्स रखे दे यहाँ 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 कर देते हैं उसके लाज से ही होंगे बाक में एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो देश ग्यारा बारा एक पेश पर बारा रिकॉर्ड आ रहे हैं एक में में आप कल्कुलेटर कोलता हूं कि जी कि तेरा रिकॉर्ड है कि अच्छा यह सरीम बारी ओ ओ सॉरी मैं यह जो दिखा रहें न है वन ओफ तेरा यह बता रहा है कि मैं पहले रिकॉर्ड पे ख़ड़ा वह ओँ पे इस पहले पेश के 13 रिकॉर्ड में से पहले रिकॉर्ड पे अभी में देखें तीसरे पर आता हूं चेंज नहीं है नहीं यह दो पीज नहीं है अब देखें लास्ट पे मैंद आ गया लुए जी यह नंबर ओफ रिकॉर्ड है यही मैं कहना चाहरा हूं आपको यह जो आ रहे हैं बान वही यह नंबर ओफ रिकॉर्ड है यह पेज नहीं है अब देखें लास्ट पेश में आ गया टोटल नौ पेज नौ पेज नौ पे आकर रुक गया कि तो अगर मैं करते हैं कि कैल्कुलेट राउन करते हैं कि देखें नौ पेज आ रहे ना तो आठ पेजों पर रिकॉर्ड आगए एक सुचार और नवे पेज पर तीन रिकॉर्ड आगए रखेंगे जाए इस यह एक लिए इस भी आए जीजी बेंग आज इतने रखतें कर इसको मेंगर पूरा बनाने का सीखतें जी कल इसको पूरा समगने के जो जी जी इशा के बाद जी बिल्कुल इशा के बाद जी आप जिस टैम्पे भी प्रैक्टिस करना शुक करें ना कल जैसे के दुपैर में या चार गंटे बात तो मुझे मैसिज कर दिएगा अगर नहीं चल रहा हो तो मैं अधिस लेकर आपका फटोबर्ट कनेक कर दूँगा ताकि आपकी प्रैक्टिस का टैम्स आए नहीं हो कि अ, जी भी आपकी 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 मैं आपकी आपकी नहीं हो